हाल ही में एक ख़बर आई थी कि कैनडा की एक महिला टिक्टॉकर के अधिक पानी पीने के कारण उसके तबियत बिगड़ गई और उसे अस्पताल में भरती होना पड़ा महिला जादा पानी पीने के कारण बिमार पड़ गई और जब वो अस्पताल में पहुंची तो डॉक्टर ने बताया कि उनको sodium deficiency या hyponatremia हो गया है डॉक्टर ने महिला को बताया कि अगर उस समय पर उसका इलाज नहीं होता तो महिला की जान भी जा सकती थी तो ऐसी में सवाल उटता है कि किसी स्वस्थ इंसान को एक दिन में कितना पानी पीना चाहिये एक दिन में कितना पानी पीए इसके लिए कोई एक निश्चित formula नहीं है हलाकि अधिकता डॉक्टर्ज और हेल्थ एक्सपर्ट सला देते हैं कि एक स्वस्थ इंसान को प्रते दिन आठ गलास पानी पीना चाहिए एक दिन में कितना पानी पीए ये environment, exercise, pregnancy और breastfeeding जैसे कार को पर निर्भर करता है अब सवाल ये उठता है कि क्या होता है जब हम जादा पानी पी लेते हैं जब आप अधिक पानी पीते हैं तो आपको food poisoning की तरह water poisoning हो सकती है इससे दिमाग धंग से काम नहीं करता है ऐसा इसलिए क्योंकि जब हमारे दिमाग की कोशिकाओं में अधिक पानी हो जाता है तो वो swell हो जाती है जिससे दिमाग में pressure पैदा होता है और ऐसी इस्थिती में इनसान को सिर्दर्द और भी कई समस्याओं का सामना करना पड़ता है ऐसे में इनसान को concentration करने में भी problem हो सकती है जब ये pressure बढ़ता है तो patient को high blood pressure की समस्या हो सकती है और इसके साथ साथ उसकी heart beat भी बढ़ सकती है शरीर में अधिक पानी हो जाये तो क्या करना चाहिए? शरीर में अधिक पानी हो जाये तो body में sodium की कमी हो जाती है जिससे hyponatromia की समस्या हो जाती है sodium हमारे शरीर का एक एहम तत्व है जो liquids के बीच में संतुलन बनाने का काम करता है जब इसका स्तर घड़ता है तो कोशिकाओं में सूजन पैदा होती है जिससे व्यक्ती कोमा में जा सकता है और उसकी जान भी जा सकती है चलिए बात करते हैं कि कैसे पता करें कि आप अधिक पानी तो नहीं पी रहे है सबसे पहले आपको चेक करना है urine का color हम ज़्यादा पानी पी रहे हैं नहीं इस बात का पता लगाने का सबसे अच्छा तरीका है urine का रंग पैचानना अगर urine का रंग हलका है तो इसका मतलब ये है कि आप सही पानी पी रहे हैं अगर आपके urine का color जादा yellow है तो इसका मतलब ये है कि आप कम पानी पी रहे हैं बार बार bathroom जाना अगर आप सामानने से जादा बार bathroom जा रहे हैं इसका मतलब ये है कि आप जाधा पानी पी रहे हैं अगर आप दिन में 6-8 बार बात्रूम जा रहे हैं तो सामानने माना जाता है हलाकि जो लोग अधिक कैफीन और अलकोहल का सेवन करते हैं वो नॉमली 10 बार बात्रूम जाते हैं जो कि नॉमल है प्यास न लगने पर भी पानी पीना बिना प्यास लगे भी बार बार पानी पीना ये बताता है कि आप जाधा पानी पी रहे हैं इससे बचने के लिए आप पानी तबी पीए जब आपको प्यास लगे अगर आप जादा पानी पी रहें तो आपको nausea feel हो सकता है इसके साथ ही आपको vomit भी हो सकती है जब हम जादा पानी पीते हैं तो हमारी kidney पर दबाव पड़ता है और वो शरीर के अतरिक liquid को बाहर नहीं निकाल पाता है इस वज़े से liquid शरीर में जमा होने लगता है जिससे मतली और vomit जैसा feel होता है और diarrhea की समस्या भी हो सकती है इस कारण दिन भर थकान भी आपको हो सकती है अगर आपको बहुत जादा body pain हो रहा है या फिर कमजोरी महसूस हो रही है तो हो सकता है कि आप जादा पानी पी रहे हो हाथ, पैर और lips का color change होना अगर आप जाधा पानी पी रहे हैं तो आपको महसूस होगा कि आपके हाथ, पैर और होटो के रंग में हलका बतलाव आया है या उनमें हलकी सूजन पैदा हो गई है जब बोडी की सेल्स में स्वेलिंग पैदा हो जाती है दब स्किन भी स्वेल हो जाती है सोशल मीडिया पर ऐसे आर्टिकल्स आपको बहुत सारे मिल जाएंगे जिसमें ये लिखा होता है कि आपको दिन में कितना पानी पीना चाहिए आपको ज़्यादा पानी पीना चाहिए नब कुले.